प्रेंग वेलकम टू तु दुरत अचीवर और आपकी फॉर्स्टर की सीरीज को आगे बढ़ाते वे बाइलोजी सेक्षन को जो नेया चेप्टर एक लास टेंट का वह है आवर इन्वाइमेंट हमारा प्रियावरण ठीक है अब सबसे पहले देखेंगे कि इन्वाइमेंट है कि काँ सीजीए रहे है किया कोई भी आपके जो आससपास की चीजीजी जैव मितनों के आपके क्या वह व्ह भर प्रियावरण थे करिको एप सुलिख्यों आपको क्वाइमेंट को क्या बोलते हैं अब जैव को क्या हैं बायोटिक कंपनेंट को अधर को अब आयूटिक कंपोनेंट को इस कशीजित हैं इन दोनों के परसपर संबंद को ठीए परसपर संबंद को हम क्या बोलते हैं से पारिस्थित्र की तंत्र ठीक है इन दोनों के किसी एक छेत्र में इन दोनों के इंट्रेक्शन को जैव और अजैव के इंट्रेक्शन को या फिर संभन्द को क्या कहते हैं इन दोनों के किस तंत्र कहते हैं यह फिर या फिर में thank you अब जीडिकर नेचरल इकोसिस्टम होता है वो क्या होता है ठीक है अब बेको नेचरल मतलब पॉंड ताला वगएर्ण ठीक है जो पैली से हैं रीवर वगएर्ण ठीक है फॉरेस्ट वगएर्र अब इन दोनों के बीच में संबंद कैसे आप जो जो है जैब किसे हो गई आप दूरहों की है डूसरीम से क्या है संबंध और इसे संबंध को हम क्या मों रहोते हैं फारस्तिकी तंत्र सथी अगर परिष्मक यह प्राक्रिव Hee he is co Tu konć बहुते हैं और मैंमेड थो मैंमेड की अग्जम्पल के तो मैं मेड की क्या होगेで अब जैसे हमारे खेत हो गए लेक्राइव ऑस समझ में वागे जो यह चीज नहीं हैं अब जाया होती है अब जो जायव होती है जैसे हवा हो गई आप जैब चीजों में इसको बाटा हुआ है तीन तरीके पर ठीक है सबसे पहला होगे प्रोड्यूसर जिसको क्या बोलते हैं उत्पाद उत्पालत कौन होगे इस्पेशली ग्रीन प्लांट होगे जो अब सव पोशी जो अपना खाना खुद बनाते हैं उन्हें बोलते हैं लोग प्रोडूसर अब प्रोडूसर दो सबसे पहले एक्जांपल क्या आजाएगा इसके एक्जांपल आजाएगा प्लांट ठीक है अब इसके बाद प्रोडूसर के बाद आ जाते हैं हमारे पास उपभोकता फंज्यूमर या फिर उपभोकता ठीक है अब जो क्या होंगे जो प्रोडूसर पर डिपेंडेंट होंगे उसको बोलते हैं उपभोकता बोलते हैं अब उपभोकता भी कितने तरीके के होते हैं हमारे प या फिर कारणिवोर्स और एक होता है सर्वहारी जिसको बोलते है ओमणिवोर्स ऐी कि झायते हैं एक रहना है जिसको क्या कहते हैं प्रीजीविस प्रीजीविक है यज फिर हो एप अब देखूंग इसे समय के समझते क्या होते है busca में आपके थो यह दो सबस्क्रा आप आप सबसे पहर नहीं क्या कहाते हैं लुटले यह कहते हैं उंने क्या बोलते हैं शाकाहरी यह दिश्चंट्ट पार को सब नहीं देख रही हैं एत्व क्या उब सुन्टक्रगे क्या दाजिस्टिटीड थे बाइखा हुआए वह वह दोगी है मानसारी में पड़ा है सब कुछ खाते हैं अब दियान दखना जो है इसका हिप्पोपोटेमस क्या होता है वो घास घुस खाता है ठीक है दूसरा होगे आपके पास बनी क्या होगे तो यूमन बींग्वा जाएंगे डॉग आजाएगा ठीक है आपिस्व चीज चील है उन पर लगए होता है वहां से पना खाना लेते हैं यसी कि जू हो गई है है लाइस हो गई लीच हो गई लीच मतलर यह जो कि जो के पानी दालते हैं तो शुक्त पानी दालते हैं चल्ख है उनको यह नाम ध्यान मी आ रहा है रहा है इसको क्या बोलते हैं तो अब रखर आप घटागे फिर कि टालते हैं जो अवच्छेशित गरना को घ्रक्वार। इसमें आजाएगे आपके फंजाई और इसमें आजाएगे आपके कुछ-कुछ बैक्टेरिया ठीक है यह किसके बार में जैब जीशकों में धाला वता किसमें की क्या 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 चीजिया है ठीक है इसके बाद हम लोग पढ़ेगे जो एंसी आडी के साब से वो है आप कईबढ़ को और लोग शाहां इसको कहते हम लोग 스री पूरक है स्पेशले फूर्ट चेंग क्या कहते हैं फूर्ट कि यह फिर आहार श्रीम खळाफ़ी अब क्या फूर्ट चेंग इस पेशली क्या होता है को यह मैं जो सब्सक्राइब जो यह producer है यह जो consumer किसपे डिपैंडेंट candle producer पर और सब Алजी थिच्री झाओ今 बार करता है क्या है एक एक चीज दुसरे पर खाने के लिए क्या होते है डिपैंडेंडंध होती है वह इयुझ हुमारी इसके एक्जामपल देखो जैसे आप जो प्रोडियूसर है उसको पहले ने खाया पहले कंजूमर हम बहुत सकते हैं काव यह फिर डियर उस काव को फिर किस ने खा दिया बाग ने खा दिया लौय ने खा दिया ठीक है तो यह क्या है फूट चेंट चल रही है एक दुसरे का ख तो रियर है 5 से ज़्यादा होंगे मैकसिमम 5 है तरह थे तीन होता है तीन ही तक जाती है और अभी हम देखिंगे तीन तक ही क्यों जाती है जिब हम इसमें देखिंगे 10% लोग ठीक है तो सबसे पहले देखिंगे देखिंगे फूर्चेन है क्या एक दुसरे के खाने के लिग अपने खाने के दुसरे के दुसरी चीज पर हो ना उसी को हम वोते फूर्चेंग बोलते है अब दस परसन लौट दिया किसने था जो मैंने नहीं दिया था तो इसमें उन्होंने बोला क्या था आपको एक और चीज धियान लखनी है जब को क्यों से कि अगर सब्सक्राइब करा पाते हैं अगर स्टेटा नेरजी ओंधर करते हैं हैं सिर्फ एक परसेंट बागते हैं फिर फिर वह आपकर अगेनेश्ण और नहीं करता है हमारा Candesium Aliment क्या होता है जो प्रमोन क्लोरफिल में प्रेजन होता है और क्लोर फिल कहा प्रेजन होता है हमारे मिजोफिल के बारे में देखे रहें ते इन्होंने क्या कहा जो एनर्जी ट्रांसफर होती इसके बारे में बना था उर्जा का इस्तांतरन एक जगह से दूसरे जगह पर इन्होंने का अगर कोई घास है अगर अगर कोई घास है अगर वह 100 जूल उसके पास एनर्जी है उसने 100 जूल की एनर्जी बनाई अपने पर ठीक है तो जो यह इंसान जो चीज़े घास खाएगी ना वह सिर्फ दस परसंट की एनर्जी उसको आएगी ठीक है और जो चीज़े दस परसंट की एनर्जी खाएगा ना तो चोड़ चोड़े कीरे मोड़े खाएंगे उसको कौन थाएगा डिकंपोजर कहता है और डिकंपोजर में कितनी परसंट एनर्जी आएगी इसी को दस परसंट लॉग होता है अर इसका 10% मतलब 100 का 10% कैसे निकालते हैं 100 इंटू 10 बटे 100 100 से 100 कटा तो 10 इसमें एनर्जी यहां रखना है और 0.1 अब इस 1 का निकालो 10% कितना रहा है इस वन निकालो 10% तो यह जाएगा इसको उपर जाता है तो 0.1 जूल आजाएगा तो यही था आपके पास 10% रूल था जो यह फिर लॉग था ठीक है कि हमेंसे क्या जाएक 10% एनर्जी जाएगी एक से दूसरे मि अगर किसी चीज ने घास ने 100 एनर्जी की जूल नेजी बनाई है तो जो घास को खाएगा उसमें सिर्फ 10% घाएगी तो यह था 10% के बारे में था 10% ठीक है अब इसके बाद यह प्यां से इक फूड वैब स्पेशली चाहते है फूड वैब क्या हो गई आँए और जाल के यह फिर आहार जाल यह सिर्ट टम्स है क्योंकि जो इस्पेशल टैंथ में वह जादा देन रगा कि किस साइंटिस ने फूडचेन के बारे में बताया था कि इसने यह बताया सिंपल साथ तर्म्स देर किसले सिर्फ टम्स समझेंगे कि हो सकता है कि आपको इसे फूड़ वैब क क्या चीज होती है अब यह को आहट जाल स्पेशली क्या होता अब ही हमने देख में चेइन फड़ी तो सीथी कोई चीज जा रहती है तो यहां क्या होता है जैसे ग्रास को ग्रास को कौन गवन सब्सक्राइब कवा को तो खायेगी था इसके बाद अकी ब्रॉड़ ठाएगा ठीक है अब इसको इन दोनों को कौन खाता है लोयन खाता है ठीक है रैड को कौन खाता है इसने को कौन खाता है यह इगल खाती है ठीक है ऐसी क्या होते हैं यह दूसरी पर क्या और की जाल टाइप को बना रहता है उसी जाल कौन क्या बोलते हैं फूड वैब बोलते हैं ठीक ह हमने यहां पर देखा कि एक चीज पर चल रहा था ना एक लाईं चल डोला पर वैब ईसले बोला जाल किसले बोला कि एक चीज रहा खाना बन रखी है इस त्चिज को ने क्या बोला अहार जाल बोला ठीक है अब इसके बाद देखेंगे कि यह ब्लास्टिक हो सकता है पेपर हो सकता है कुछ भी जह हमारे काम की नहीं होती है तो किया करते हैं था ठीक है अब को इस वेस्ट का वेस्ट क्या कर रहा है हमारी इंवारिमेंट को पालूट कर रहा है जिससे क्या हो है बहुत ज़दा नुकसाद दिखा जा एक और चीज अपना मेहत्वर एक भी पर केंशित, में पर्ट स्कीज भी खताम होगा, तो वह क्या कर देती है बहुत겁 स्किया होती बहुत हांए क्या ऐपाइभे तैने इको सिस्टम को एक मुझान आप पर में परण। जिस कारण हर्भी बोर्स की या फिर जो इस पेशली कंज्यूमर थी उनकी संक्या बहुत बढ़ गई जो क्या होई उन्होंने पूरा का पूरा जो लैंड था उससे सारी घास पगए रखाना है लैंड कुरी बेरन बन गई और वो डेजर्ट पे बतल गई और ऐसे ही कहा हुआ आपके पास राजिस्तान डेजर्ट में भी हो तो हर चीज क्या होते हैं हर एक स्टैप का अपना मायनन क्या होती है अपनी इंप्टेंस होती है तो ऐसा नहीं होगा अगर कुशन आता है कि अग बढ़ा एक पड़ेगा ठीक है अगर ठीक है अब इसकाथ हम कहते हैं हर भी पोर्ट को रग दिए बाग को हमने साब कर दिया बाग ही बाग रखें तो बाग क्या करेंगे अपना खाना ले निकले कहा जाएंगे बस्तियों में आ जाएंगे और वहां से क्या करते हैं हम फलर वहां क्या करने के मैंनेश करने के लिए ऐसा छल में ऑनिल्ग बनाया है कर दो चीज हम अपने घर के बाटा है का प्लाईवा को लोग ने आजेव में पुडूते हैं जो चीजे प्लांट से बनी वी ऊँगी और जो रप्लांट में आजेव के वेस्ट बनी कैसे हो जाएंगे अब हाम तो नहीं पहुंचाते हैं पर हाम कैसे हो जाएंगे अगर अगर आप क्या करते हो किसी प्लास्टिक को और किसी पेज को क्या करते हो अगर जैमिन के अंदर रखते हो अगर प्लास्टिक सेम का सेम भाईशंः रहेगा और ऐस नाज मरा हमारा पेज और आप छोड़े हного चीज़ischen की टूर जाता है अब प्लास्टिक हो गाया इसका दूसरे अग्जांब्लेटी हो गया डाइकलोρο ऍसले होました इत्रीं ट्यानगा क्या होता है यह थी क्या करता है बहुत ज़दा हाम होता हमारी इन्वार्मेंट के लिए अब देखो इसके इससे हम लोगों को एक और चीज द्यान रखनी है इससे क्या होती है यह जैव सनवर्धन यहां से अपने सुनाओगा बायो मैंगनिफिकेशन इसमें होता क्या है हमारी किस श्रिंखला में आहार श्रिंखला में फूड चेन में जब क्या होता है हमारी इसमें ट्रॉपिक लेवल्स होता है उन ट्रॉपिक लेवल्स में या फिर उन आहार श्रिंखला में क्या होता है हमारी जो पॉलूटेंट्स होती है वो क्या करता है ज हमारे इसका इसपेशली जो क्या होते हैं थीक है जहरीले जहरीले यह फिर पॉइसनस का जाना किसी किसे टॉपिक नेवल्स में उसे क्या बूते है इस्पेशली बाया इस नदियों बारो बढ़ी मचली भादे लिकांट अगले बादे अपैंड़ के बार प पॉइजन को या फिर जहरीले पदार को एक लेबल से दुसरी लेबल तक को जाने को या फिर फूट चेंड में एंटर करने को खाजर स्विंखला में आने को उसको ही कहते हैं हम लोग क्या जैव संवर्धन या फिर बायो मैगनिफिकेशन ठीक है एक और वर्ड है होता है हमारे किसी भी किसी भी मतलब इसका बढ़ जाना किसी भी न्यूट्रेंट का बढ़ जाना उसको हम क्या बहुत है यूट्रिफिकेशन कहते हैं अब इससे होगा क्या अच्छी बात तो है न्यूट्रेंट बढ़ गया और बढ़न बढ़न जो और छोड़े प्लांट प्लांट से क्यों हो जाएगा सुझे नहीं मिल पाएंगी और वह भागी सारी को चाहिए ख़दम हो जाएगा थीक है इसने हर्ची थोड़ो थोड़ो सब कुछ चाहिए होता है ऐसा अत्ती भी भला नहीं होता है ना तो वही समझना कि यूट्रिफिकेशन क्या हो गया हमारे किसी भी प्लांट ब्लाडी इस्पेशली के वाडर बड़ी में किसी का बढ़ जाना किसी भी पोशक तत्वा का बढ़ जाना उसको हम क्या बोलते हैं यूट्रिफिकेशन के बारे में ऐसा मत सोचना कि यह तो नेगेटिव टम है क्योंकि यह ही नेगेटिव टम मतलब पर यह समझना पॉजिटिव में हम लोग टिक मार देंगे ठीक है यह तमहरे समझना आ गया डिटीटीपी आ गया यह लिए थी उसमें छेद हो रहा था ठीक है कब देखा 1986 में देखा फिर 1987 में क्या बनी यूएपी बनी यूनाइटे नेशन इंवार्मेंटल प्रोग्राम इन्होंने क्या बोला ठीक है यहां इसी के बाद हमने क्यूटो प्रोटोकॉल था वो लगा था जिसके लिए प्रोटो कॉलुषं कर रहा है ठीक है उसकी जो बहली रखनी हैं उसकी जो मात्रा रखनी हैं उतनी ही रखनी है डोwnेR 16 तक शतना बढ़ना अब जो इसके पालूटो हैं वह कौन कौन से हैं तो सबसे पहला है इसको फ्लोरो कार्बन सी एफ सी एस क्लोरो फ्लोरो कार्बन अब इसके इंदर क्या-क्या आएगा ठीक है इस्पेशली जो यह कंडिशनर से गैस निकलती है वह क्लोरो क्लोरो कार्बन है एरेसोलिक स्पिरे होता है ठीक है वह क्लोरो जो कर रही है तो पुलत जाव है चाहा तो बदा की थाण में चीज़ हो अती पोईजनेश होती अगर इसको हम इन्हेल कर देते हैं तो यह क्या होती है बहुत ज्यादा हामफुल गैस है ठीक है तो बनती कैसी है अगर बनता है अब इसके बाद है कि इस प्रबंदन के लिए कुछ और चीज भी देखी गई है तो क्या करना है सबसे पहले हम लोगों को बोला गया है बायो गैस को बनाएंगे बायो गैस मतलब क्या होता है बायो गैस में जो में गैस निकलती है उसका नाम क्या होता है मिधेन होता है छीक है अब तुस्री क्या होई रिसाइकल रियूस वाली बात अगे रिड्यूस हर तीन आ रहा है है हमारे पास रिसाइकल मतलब दुपारा कोई भी चीज़ अगर पेपर है तो पेपर खराब हो पेवused कि बीठी को मतलब प्लास्टीक को मैंना यह करने प्लास्टीक बीचार होजिग और पुछ फेखेटीक फेच को मैंने लिड्यूस कि क्या शाते है जाती है धुश्म का प्ली निरा जाती है नो पिला इतुपारा चीज़ करते रीस्टीक अपन иминост тобой उसम जा दाषा ज की पारा थे हमा क्या रेडिशक का यूज राहन है उसको प्लास्टिक जूट पालीबैग यूज जूट पैपर बैग यूज़ लगोग देवा सकते हैं सुनके भी चीज गुल में ठाल दोax दूरीख समय एक अर maybe चेज होसी हम लोग क्या करते हैं जो माना इसको क्या करेंगे पहला क्लाः में आगे डाल फिर नदी में डालेंगे तो यह था कि पास किसके बारे में हमारा प्रियावर या फिर अवरी इन्वार्मेंट के बारे में और नेस्ट लास्ट रेसोर्स का मैंश्मेंट कैसे करना है कि लास्ट चेप्टरों को क्लास 10 तका ठेंक्स पर वाचिंग